आज सुबह से चल रही है लगो नव दस बजे से शूटिंग में हीरो कौन से देखा आपने कोई हीरो है खेसारी लाल यादो जी को देखा नहीं देखा बढ़ पूर देखा खोब देखा क्या रियक्शन रहा गाउं में आने के बाद खेसारी लाल यादो जी का बहुत यूपी के अमेठी जिले में फिल्म की सूटिंग लगतार दो तीन हपतों से की जा रही है और इस फिल्म का नाम है अगनी परिक्षा अगनी परिक्षा मूवी की सूटिंग की जा रही है हाली में यहाँ सूटिंग यहां से उटके सुल्टानपुर में यानि मैं अगर कल की हुई थी लेकिन अगर मैं इस शूटिंग की बात करता हूँ जिस तरह से ग्रामीर तपके नहीं देखे थे कभी शूटिंग सुटिंग में कैसे system होते हैं, सुटिंग में camera कैसे होते हैं, सुटिंग का मतलब क्या होता है, जो लोग filmों में देखते हैं, उसके बाद अपने सामने अपने आखों से, अपने नज़रों से देखते हैं, तो कहीं न कहीं उगाओं की जो लोग हैं जो ग्रामीर तपके के लोग हैं वो इस सूटिंग को देखने के लिए लगतार भीर बढ़ रही है और मगर पीछे स्क्रीन पर बात करूँ यह जो आपको टेंट दिख रहा है इस टेंट में आज सूटिंग में एक साधी समारों का ऐ अगर मैं उसी पर बात करूँ सूटिंग की तो वहां पर वैनिटी खड़ी है इस वैनिटी में कलाकार तयार होते हैं उसके बाद उनके जो आहम रोल होते हैं इसी वैनिटी में तयार होकर वो रोल के लिए निकलते हैं और उसके बाद लाइट कैमरा एक्षन बोला जाता है जो गाउं वालों की काफी भीड होती है इस सूटिंग को देखने के लिए अगर मैं फिर तद्वीरों की बात करूं तो यह में ठीका हाइवे रोड है मैं आपको जानकारी के लिए बताऊं तो यह मुसाफिर खाना बाइपास है और इसी के जश्ट कदमों पर मुसाफिर खान में अगर मैं बात करता हूं तो अभी लगबग साड़े आठ नौ के करीब हो रहे हैं रात में सूटिंग होती है और रात में सूटिंग देखने को लिए यहां पर गामीड सब्के के लोग मौजूद हैं हम दो मिनिट आप से बात करना चाहेंगे क्या नाम है आपका सिवसं लाली आदो जी को देखा नहीं देखा नहीं देखा नहीं परिक्षा मूवी की शूटिंग की जा रहे हैं जिस तरह से गाउंब के लोग जो है शूटिंग नहीं देखे थे पिच्चरों में देखते हैं फिल्मों में देखते हैं टीबी में कैसे कैमरा होता है कैसे लाइट पहली बार देखें तो इसलिए हमें बहुत अच्छा लगा और गाउवालों को भी भीड़ सुटिंग हो रहे हैं तो उसमें तो अंदर जाने देते थे तो नहें उसके बाद मुलाब बाहर एक रचा देते हैं अच्छा जिस्तिसाब से लोकेशन धराओ इसके पहले आपने कहीं सुटिंग देखी नहीं पहले कभी नहीं क्या नम थापका शिव संकर जी थे अमेठी के ही रहने वाले थे इसके पहले उन्होंने कभी सुटिंग नहीं देखी थी पीछे वनेटी खड़ी है और स्क्रीन पर झाल प्रब्क्रीन है तर्ड़ी रहा है।